Tally Prime के अंदर हम कैसे एक्टिवेट करें अपने लाइसेंस को, उसके लिए सबसे पहले हम एक tally solution dot com से एक डेमो यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। सेवन डे का फ्री ट्रायल हम यहाँ से ले सकते हैं। उसके लिए हमें यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना होगा। हम स्टूडेंट्स हैं या बिजनेस ऑनर हैं, वो सारी डिटेल डालने के बाद हमें name, mobile number, email ID और पिन कोड यहाँ पर इंसर्ट कराना है। उसके बाद हम जैसे ही ये सारी डिटेल्स डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, हमारी मेल आईडी पर हमें एक एक्टिवेशन कोड मिलेगा। एक्टिवेशन न्यू लाइसेंस पे क्लिक करने के बाद जो आपको मेल आईडी पे आपका सीरियल नंबर मिला है वो आपको डालना है। एक्टिवेशन की भी आपको आपकी मेल आईडी पे मिलेगी, वो आपको डालना है, और जो आपकी ईमेल आईडी थी वो ही आपकी टैली डॉट नेट आईडी होगी। जैसे ही आप टैली डॉट नेट आईडी डालेंगे वही आपकी कंफर्म ईमेल आईडी भी आपको करानी होगी। ये सभी चीज़ें डालने के बाद आप एक्टिव लाइसेंस पर जब एंटर करेंगे, फिर आपसे एक अनलॉक की के लिए पासवर्ड पूछा जाएगा। ये अनलॉक की पासवर्ड आपको आपकी मेल आईडी पर मिलेगा। जब आप अपनी मेल आईडी पर जाएंगे तो वहाँ से अनलॉक की को आपको कॉपी करना है और यहाँ पर उसे पेस्ट कर देना है। ऐसा करने के बाद आप देखेंगे आपका एक मैसेज शो हुआ है, आपका लाइसेंस अब टैली गोल्ड में बदल चुका है एक हफ्ते के लिए। आपको इंटरनेट पे कनेक्शन पे जाना होगा, यानी कि आपकी जो भी कंपनी है, आप अगर ऑनलाइन कनेक्ट रखना चाहते हैं, इस तरीके से सी आइकन से आप समझ जाएंगे आपका इंटरनेट से कनेक्शन हो चुका है। डिस्कनेक्ट का ऑप्शन वहां पर दिखाई देगा और आप अब ऑनलाइन इसको एक्सेस भी कर सकते हैं। मतलब आपको जाना होगा टैली सॉल्यूशन डॉट कॉम के लॉगिन पेज पे, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और पासवर्ड जो आपको आपकी मेल आईडी पर मिलेगा वो पासवर्ड आपको डालने के बाद लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। जितनी भी आपने टैली में वर्किंग की है वो आप ऑनलाइन एक्सेस यहाँ पर कर सकते हैं। फिलहाल तो हमने टैली में जो कंपनी यूज़ की थी उसमें हमने कोई रिकॉर्ड्स नहीं डाला था। अगर हम एग्जाम्पल के लिए कोई भी रिकॉर्ड्स देखें, डे बुक अगर हम चेक करें, यहाँ पर कोई डे बुक का रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है। हम यहाँ से वापस से अगर रिपोर्ट्स चेंज करना चाहें, अकाउंट्स मैनेजमेंट में हम प्रोफाइल देखना चाहें, जो भी हमारी डिटेल्स हमने फीड करी थी वो सारी चीज़ें हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं, चाहे वो लाइसेंस के बारे में हो या हमारी प्रोफाइल के बारे में। यहाँ से हम कोई भी स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं। अगर आप देखें प्रॉफिट एंड लॉस भी अभी बिल्कुल ब्लैंक है, क्योंकि हमने जो कंपनी यूज़ की थी उसमें कुछ चीज़ें हमने नहीं डाली। अब लेज़र के अंदर जाते हुए हम कुछ यहाँ पर लेज़र्स पास करा देते हैं, लाइक सैलरी हमने डाला एक्सपेंसेस में और उसका कुछ अमाउंट्स यहाँ पर फुलफिल कर दिया। उसके बाद हमने यहाँ पर एक और एक्सपेंसेस डाला, रेंट सैलरी हम डाल चुके हैं, रेंट हमने डाला है, उसका अमाउंट हमने अभी कुछ भी डालते हुए पास करा दिया। और फिर सेल और परचेज। एग्जाम्पल के लिए हम रिपोर्ट्स कैसे व्यू करेंगे, हम कुछ अमाउंट्स ले रहे हैं। सेल के बाद हमने एक और लेज़र यहाँ पर डाल दिया है परचेज का। अब हमने टैली में एंट्री की है, लेकिन हम उसे वेबसाइट पर रिपोर्ट व्यू करना चाहते हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी कनेक्शन किया हुआ है। और कनेक्शन करने के बाद हम जब अपने ब्राउज़र पे जाएंगे, अभी आप यहाँ पर देखें प्रॉफिट एंड लॉस की रिपोर्ट्स हमें दिख रही है, जो भी हमने लेजर्स डिटेल डाली थी। यहाँ पर F5 press हमें करना होगा, अपने ब्राउज़र पर भी हम रिपोर्ट को व्यू कर सकते हैं। तो ये हमारा कनेक्शन है और ये हमारा ओरिजिनल टैली पर ही वर्क करता है। आप सात दिन का लाइसेंस लेने के बाद ये रिपोर्ट्स व्यू कर सकते हैं, चाहे जो भी आपने एंट्री डाली हो, बैलेंस शीट की हो या आपने जो भी रिपोर्टिंग चेक करनी हो, वो आप इजीली यहाँ पर एक्सेस कर पाएंगे। तो ये सारी रिपोर्ट्स लेज़र की, ये सब कुछ आपको यहाँ पर ऑनलाइन एक्सेस करने को फैसिलिटी मिल जाएगी कंपनी के अंदर। हम यहाँ पे रिमोट एक्सेस भी वर्क कर सकते हैं। रिमोट एक्सेस से मतलब कि हम यूज़र्स यहाँ पर अगर बनाना चाहें तो इजीली बना सकते हैं। यूज़र बनाने के लिए आप देखेंगे यहाँ पर साइड में हमें फीचर्स दिख रहे हैं, यहाँ पर रिमोट एक्सेस के ऑप्शंस हमें यहाँ पर दिख रहे हैं, जिसमें हम नंबर ऑफ यूज़र्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो मैनेज यूज़र पे जाते हुए हमने क्रिएट यूज़र पर क्लिक किया। हमने एग्जांपल के लिए यहाँ पर पहले टाइप किया कि ऑनर हमें बनाना है, यानी कि मॉडिफिकेशन भी कर सके यूज़र या सिर्फ लेज़र पोस्टिंग कर सके, और उसकी ईमेल आईडी को हमने यहाँ पर यूज़ कर दिया। इसका मतलब वो भी अब ऑनलाइन इस ईमेल आईडी से यूज़ कर सकता है हमारी टैली रिपोर्ट्स को, और जो पासवर्ड है वो टैली द्वारा उनकी मेल आईडी पर चला जाएगा। ये सब चीज़ें करने के बाद हम यहाँ पर अपनी मैनेज यूज़र से यूज़र मैनेजमेंट से रिपोर्ट्स को चेक कर सकते हैं कि कितने यूज़र्स हमने क्रिएट करे हैं। लिस्ट ऑफ टीडीएल अभी हमें ब्लैंक दिख रही है क्योंकि हमने कोई थर्ड पार्टी टीडीएल यूज़ नहीं की है। अकाउंट प्रोफाइल में हम देख सकते हैं हमारी प्रोफाइल जो हमने फुलफिल की थी, और लाइसेंस में हमारा लाइसेंस नंबर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमें दिख रही है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से चेक कर सकते हैं और हम टैली के अंदर ये कंपनी को मैनेज कर सकते हैं ऑनलाइन एक्सेस से। तो ये सारी चीज़ें हम लॉग आउट अगर कर देते हैं तो हम जब भी टैली से वापस से क्लिक करेंगे, रिमोट एक्सेस पे क्लिक करने से हमें वापस से डिटेल्स फिट करनी होगी। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि हम कैसे ऑनलाइन कनेक्शन कर सकते हैं जब हम अपनी टैली को एक्टिवेट कर देंगे। तो कनेक्ट के ज़रिए हम ऑनलाइन रिपोर्ट व्यू कर सकते हैं और रिमोट एक्सेस के ज़रिए हम एक ही कंपनी के अलग-अलग यूज़र्स से भी एक्सेस करवा के अपनी जो भी एंट्रीज़ हैं उसको पोस्ट करा सकते हैं। तो ये सारी रिपोर्ट्स होपफुली आपको अच्छे से आज की वीडियो में क्लियर हो चुकी है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.